हेलो my dear students, कैसे हैं आप सब? Welcome to the Doubtnut. स्वागत है आप सभी का आपकी science की इस क्लास में। मैं हूं मैं आपकी मेंटोर हिमानी एंड मैंने आपके साथ कल स्टार्ट किया था CBSE Term 2 का चैप्टर नंबर 1 electricity. हमने कल electricity में बहुत सारी चीजों के बारे में डिस्कशन किया, इलेक्ट्रिक चार्जेस के बारे में डिस्कशन किया कि एक मेटल वायर में किस तरीके से इलेक्ट्रॉन कंडक्ट करते हैं, उनके बारे में डिस्कशन किया। फिर हमने उसी क्लास को आगे बढ़ाते हुए हमने electric current की डेफिनेशन पढ़ी, electric current का फॉर्मूला पढ़ा। क्या पढ़ा बच्चों? हमने पढ़ा कि electric current की हमारे पास फॉर्मूला होता है I is equals to Q by T। उससे भी पहले हमने दो टाइप की electricity पढ़ी, static electricity and current electricity. Static है कि जो रेस्ट पे चार्जेस है उनके बारे में स्टडी, एंड करंट है जो हमारे मोशन में जो हमारे इलेक्ट्रॉन है या जो चार्जेस हैं उनकी स्टडी। उसके बाद हमने चार्ज को पढ़ा। चार्ज दो तरीके के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, और चार्ज की प्रॉपर्टीज पढ़ी कि वो एडिटिव इन नेचर होती है, मतलब किसी भी किसी भी सिस्टम में अगर ये Q minus two Q plus three Q ये सब पड़े हैं तो हमारे पास इस सिस्टम का चार्ज हम टोटल एडिशन करके एल्जेब्रिक सम करके हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। सेकेंड प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी कि charge is always quantized in nature, Q is equals to N E। इसके ऊपर हमने एक एंड में क्वेश्चन भी करा था कि how many electron are there in one coulomb of charge, ये भी पढ़ा था, राइट। Then हमने इसके बारे में पढ़ा था कि पॉजिटिव पॉजिटिव और negative negative repel each other, और अगर अनलाइक चार्जेस होंगे तो they attract each other. Then हमने एक मेटल वायर लिया था और एक नॉन मेटल एटम लिया था कि हमने ये एग्जाम्पल लिया था कि एक बच्चा हॉस्टल में है और एक बच्चा घर पे रह रहा है, तो हॉस्टल वाला जो बच्चा है वो फ्री हो जाता है। हॉस्टल वाले बच्चे फ्री हो जाते हैं का मतलब क्या है, जो घर से दूर रह रहा है, यानी कि जो हमारे न्यूक्लियस से दूर है, दूर वाली ऑर्बिट में घूम रहा है, वो फ्री होने की टेंडेंसी रखता है कि वो बाहर चला जाएगा। उसी सेम टाइम पे जो हमारे इंसुलेटर होते हैं उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, क्योंकि उनका एटम छोटा होता है और उसका जो न्यूक्लियस है वो उसे बाउंड करके रखता है, वो उसको पूरे के पूरे जो मेटल वायर है उसमें घूमने नहीं देता है, जो उसका जो भी वायर में है उसको कंडक्ट करने नहीं देता है, क्योंकि वो न्यूक्लियस के बहुत पास है और वो न्यूक्लियस के बहुत दूर है, इसीलिए न्यूक्लियस उसे जकड़ नहीं पाता है। ठीक है, इसी तरीके से हमने conduction of electricity in a wire देखा, हमने करंट के बारे में पढ़ा और उसके बाद हमने करंट की डेफिनेशन पढ़ी, वन एम्पियर डिफाइन किया और हमने एमीटर और गैल्वेनोमीटर को देखा। ठीक है, ये थी हमारी लास्ट क्लास की समरी। आज हम क्या पढ़ेंगे मैडम? आज बच्चे हम स्टार्ट करने जा रहे हैं पहला टॉपिक पोटेंशियल डिफरेंस से। आप पोटेंशियल डिफरेंस को हम एक एनालॉजी लगा के समझेंगे, और क्या एनालॉजी होगी कि हमने दो कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं हम, ये एनालॉजी ले रहे हैं दो टैंक्स की। क्या कर रहे हैं, हमने एक केस में क्या करा, दो टैंक लिए, दोनों बिल्कुल सेम लेवल पे फिल है। ये देखो, ये हमारे दोनों सेम लेवल पे फिल है। अब मैंने इन दोनों को एक पाइप से जोड़ दिया, ठीक है। अब जब मैंने इनको पाइप से जोड़ दिया तो क्या इन दोनों के बीच में पानी फ्लो होगा? आप बताइए, क्या इन दोनों के बीच में पानी फ्लो होगा? आप करके देखिए, अगर आपकी दो चीजें सेम लेवल पर हैं, यानी कि सेम फ्लोर पे लगा लो आप, चलो इसको फ्लोर से देखो कि आपने, आपने ग्राउंड फ्लोर पे टूटी लगा दी और ग्राउंड फ्लोर पे ही टंकी रख दी, क्या आपकी टूटी में टंकी से पानी आएगा? नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि उनके बीच में कोई हाइट डिफरेंस नहीं है। जब तक उनके बीच में कोई हाइट डिफरेंस नहीं होगा ना बच्चों, तब तक हमारा जो इलेक्ट्रॉन्स या जो करंट या, या फिर पानी, अभी तो इलेक्ट्रॉन करंट की बात छोड़ो, पानी हमारा फ्लो नहीं करेगा। एट द सेम टाइम अगर मैं एक टैंक ले लेती हूँ इस हाइट पे, अगर मैं एक टैंक ले लेती हूँ इस हाइट पे और एक टैंक ले लेती हूँ इस हाइट पे, तो हमारा पानी फ्लो कर जाएगा। या फिर अगर मैं first floor, second floor, third floor में से किसी पे भी अगर टंकी रख दूं तो मैं ग्राउंड फ्लोर पे पानी ले सकती हूँ, है ना बच्चे। अगर मुझे फर्स्ट फ्लोर पे पानी लेना है तो मुझे उससे ऊपर वाले फ्लोर पे टंकी रखनी पड़ेगी, जब ही मेरे पास नीचे पानी आएगा। इसी तरीके से बच्चा, जब तुम्हारे इस टैंक से इस टैंक में जब ही पानी आएगा, जब there is a certain height difference. क्या है बच्चा? हाइट डिफरेंस है। उसी तरीके से हम हमारे पोटेंशियल डिफरेंस को डिफाइन करते हैं। हम कैसे डिफाइन करेंगे? ऐसी ही एनालॉजी हम उसके साथ लगा लेते हैं। हमने क्या करा, एक टैंकी ले ली, उसमें इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा भर दिए। इलेक्ट्रॉन टैंकी में आएँगे कैसे? ऐसा तो है नहीं भैया कि तुम्हारे मार्केट में इलेक्ट्रॉन खर मिल रहे हैं, तुम एक किलो इलेक्ट्रॉन ले आए और टंकी में भर दिए, ये तो हो नहीं सकता। बेटा आपने केमिस्ट्री की क्लास में पढ़ा होगा ना कि जो आपकी जो बैटरी है वो कैसे काम करती है, उसमें कैसे इलेक्ट्रॉन्स आते हैं। बस उसी तरीके से हमने एक टंकी में इलेक्ट्रॉन्स की भरमार कर दी और मैंने एक टंकी यहाँ ली जिसमें मैंने बहुत कम इलेक्ट्रॉन डाले, तो और मैंने इन दोनों टंकियों को एक पाइप से जोड़ दिया। अगर मैं कोई डिफरेंस ना रखती इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स के बीच में, इन दोनों इलेक्ट्रॉन की टंकियों के बीच में, फ्लो होता ही ना, कम से ज्यादा से कम की ओर जाती ना। क्यों? टेंडेंसी तो कल मैंने बताया था कि यही होती है ना कि जहाँ ज्यादा चीज है उससे कम की ओर ट्रांसफर होंगी चीजें, है ना। तो बच्चे अगर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करने हैं तो will have to make a certain height difference in case of water, और यहाँ वाले केस में थोड़ा सा पोटेंशियल डिफरेंस।
ठीक है, हमने इस डिफरेंस को क्या नाम दिया है? पोटेंशियल डिफरेंस। मतलब कि ये पोटेंशियल डिफरेंस किसी तरीके का एक फोर्स की तरह है, जैसे ये हाइट डिफरेंस था जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं। और ये आते किसकी वजह से हैं? जो हम बैटरी, जो हम सर्किट में ये सेल लगाते हैं या जो ये कॉम्बिनेशन ऑफ सेल लगाते हैं, कॉम्बिनेशन ऑफ सेल को ही बैटरी बोलते हैं ना बच्चा। ये हमारे पास सेल है, ये हमारे पास बैटरी है, <clears throat> है ना। इसकी वजह से ये पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है। आई इतनी बात समझ में? इतनी बात आई समझ में या नहीं? जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं। मैंने बोला कि हमें एक इलेक्ट्रॉन का डिफरेंस क्रिएट करना होगा, पोटेंशियल डिफरेंस जिसको हमने नाम दिया है। अगर पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा इस हाइट एनोलॉजी की तरह, ये जो मैंने आपको समझाने के तरीके से बताया है, उसके बिना ये इलेक्ट्रॉन का फ्लो पॉसिबल नहीं है। मतलब जो ये पोटेंशियल डिफरेंस है उसको एक पुश प्रोवाइड कर रहा है, उसको एक धक्का प्रोवाइड कर रहा है कि चल बेटा तू हमारे सर्किट में मूव कर। समझ आई ये बात? क्लियर? आगे बढ़े, ठीक है। तो ये देखो बच्चा, अब हमारे पास ये जो हमने पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में चर्चा करी है, ये इसकी डेफिनेशन क्या है? ठीक है, आपने एक सर्किट में, एक आपने सर्किट लिया जिसमें करंट बह रहा है, ठीक है, और आपने एक बैटरी लगा दिया और ये बल्ब लगा दिया है, ठीक है। बल्ब का सिंबल सही कर देती हूं मैं, ठीक है। अब बच्चा मैं आपसे कहती हूं कि मैं वोल्टेज जीरो रखूंगी, वोल्टेज मैंने जीरो कर दी, ठीक है, तो क्या इसमें कोई करंट फ्लो होगा? क्या इसमें कोई करंट फ्लो होगा? नहीं होगा। मतलब कि करंट के फ्लो होने के लिए वोल्टेज तो जरूरी चाहिए। इसको हम इस जीआईएफ से समझते हैं। ये देखो, इस जीआईएफ को ध्यान से देखो, क्या कह रहा है, क्या कर रहा है ये। ये बेचारा जो इलेक्ट्रॉन है लाठी पकड़ के बैटरी में से घुस रहा है। ये नेगेटिव टर्मिनल है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है। इस तरीके से देख ले कि ये पॉजिटिव इन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करके अपने अंदर ला रहा है। बैटरी के अंदर क्या चल रहा है, बैटरी उसको, इस वाले इलेक्ट्रॉन को धक्का दे रही है कि तू जल्दी चार्ज हो, जल्दी से रिचार्ज हो और बाहर निकल और सर्किट में घूम के आ। ठीक है, ये क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन पूरे सर्किट में घूम के थक गया है, ये उसको ऐसे समझ लो रेडबुल पिला रही है कि तू रेडबुल पी और बाहर जा और जल्दी से सर्किट में घूम के आ। जो थका हुआ इलेक्ट्रॉन था लाठी पकड़ के आया, बैटरी ने उसे एक मुक्का मारा, वो भाग के यहाँ पर पूरी वायर में घूमने चला गया। इसी तरीके से क्या मतलब है कि वो हर एक इलेक्ट्रॉन को कुछ एनर्जी सप्लाई कर रही है। उस इलेक्ट्रॉन को, हाँ, जैसे मान लो हर एक इलेक्ट्रॉन को एक एक रेडबुल पिला दी उसने, एक एक रेडबुल पिला दी कि जा जल्दी से घूमकर आ पूरे सर्किट में। एक एक रेडबुल पिलाने का मतलब क्या है कि वो हर एक उसको एनर्जी सप्लाई कर रही है बैटरी, उस जो चार्ज करने के लिए, मतलब उसको बूस्टअप करने के लिए, मतलब उसको एनर्जी दे दी कि हाँ तू अब जा घूम के आ। यही एनर्जी हम वर्क डन बोल सकते हैं। इसका मतलब जो हमारी पोटेंशियल डिफरेंस है उसको हम ऐसे बोल सकते हैं work done per unit charge. Madam ये हर एक चार्ज पे कुछ ना कुछ वर्क कर रहा है ना, रेडबुल पिला रहा है मतलब उसके ऊपर कुछ वर्क कर रहा है कि जा बेटा जल्दी पी और निकल, मतलब work done per unit charge. ये जो हमारा फॉर्मूला, हमें इसका सेकंड फॉर्मूला इस चैप्टर का मिल गया है, work done per unit charge W upon Q, यही हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है, यही हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है। ठीक है, potential difference W is work done, E is energy, Q is charge. Work done per unit charge is potential difference. या एक और चीज कह सकते हैं, work done in moving a charge from point A to point B, point A to point B में जो हमें वर्क डन है उसको हम क्या बोलेंगे, वोल्टेज डिफरेंस और पोटेंशियल डिफरेंस, जिसको हम वोल्टेज भी बोल देते हैं। राइट बच्चा पार्टी, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये कमेंट बॉक्स में आपको बताते रहना है। क्या बताते रहना है कि मैम हमें समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बच्चे। ठीक है, अब बैटरी ने हमारे इलेक्ट्रॉन को चार्ज करके सर्किट में भेज दिया, मतलब कि एक पोटेंशियल डिफरेंस ने जो हमने लगाया है बैटरी के रूप में, सेल के रूप में, उसने हमारे इलेक्ट्रॉन को वर्क डन उसके ऊपर करके उसको भेज दिया। ये चीज आ गई समझ में, पोटेंशियल डिफरेंस क्लियर हो गया। पोटेंशियल डिफरेंस की कैसे जरूरत है, जैसे पानी को इधर से उधर ट्रांसफर, ऊपर से नीचे ट्रांसफर या फिर किसी ब-, एक बर्तन से दूसरे बर्तन में ट्रांसफर करने के लिए हाइट डिफरेंस की जरूरत होती है, उसी तरीके से हमारे पास इलेक्ट्रॉन डिफरेंस की जरूरत है।
ठीक है बच्चा, इलेक्ट्रॉन डिफरेंस की जरूरत है हमें इसी तरीके से, और उसी तरीके से हमारा जो बैटरी के अंदर है पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो वर्क डन करता है हर एक चार्ज के ऊपर, तो हमें फॉर्मूला मिल गया हमारा पोटेंशियल डिफरेंस का। ठीक है, आगे बढ़े। अब हमारे पास ये जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है, सॉरी ये पोटेंशियल डिफरेंस या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कुछ भी बोल दो, ये एक स्केलर क्वांटिटी है। कल भी बताया था कि करंट भी एक स्केलर क्वांटिटी है और बच्चे ऐसे ही पोटेंशियल डिफरेंस भी एक स्केलर क्वांटिटी है। मतलब बस मैं मैग्नीट्यूड बता दूं, कोई डायरेक्शन बताने की जरूरत नहीं है मुझे इसकी, राइट। चलेगी ये बात, चलेगी ये बात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि हमारी ये तो एक स्केलर क्वांटिटी है, फॉर्मूला हमारा वर्क डन अपॉन चार्ज हो ही गया है। आगे क्या है इसमें, it is measured by a device called volt meter. ये वोल्ट मीटर से मेजर होता है। क्या है वोल्ट मीटर का सिंबल? वोल्ट मीटर का सिंबल गोले में वी, एमीटर का क्या बताया था, गोले में ए। ये वोल्ट मीटर का हो गया है सिंबल। ठीक है, अब मैम वोल्ट मीटर को कनेक्ट कैसे करते हैं? वोल्ट मीटर को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। किस में कनेक्ट करते हैं? पैरेलल में, और एमीटर को सीरीज में। अभी बस नेक्स्ट क्लास में हम ये दोनों टॉपिक पढ़ेंगे तो ये चीज भी क्लियर हो जाएगी। और मैम अगर एक को सीरीज में, एमीटर को पैरेलल में और वोल्ट मीटर को सीरीज में कनेक्ट कर दिया तो क्या होगा, वो भी देख लेंगे जी कल। ठीक है बच्चे, आगे बात समझ में? मतलब अब तक ये क्लियर हो गया, एमीटर सीरीज में आएगा, वोल्ट मीटर पैरेलल में आएगा, और ये जो वोल्ट मीटर है इसी को हम वोल्टेज नापने के लिए या फिर पोटेंशियल डिफरेंस नापने के लिए यूज करते हैं। बिल्कुल क्लियर। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए। सिंबल वोल्टेज का V है जो हमने यहाँ देख ही लिया है। अब यूनिट, यूनिट हमारी वोल्ट है जिसे हम कैपिटल V से डिनोट करते हैं। ठीक है बच्चा, सिंबल V और यूनिट वोल्ट। अगर अब हमें कोई यही चीज बोल दे कि हमें अब क्या करो, क्या करना है, वन वोल्ट को डिफाइन करना है, यहां कर दो, वन वोल्ट को डिफाइन करना है। अब मैंने आपको कल एसआई यूनिट डिफाइन करने का एक तरीका बताया था, क्या कि पहले तो फॉर्मूला लिख लो जिसे डिफाइन करना है। वोल्ट को डिफाइन करना है तो मैं क्या करूंगी, मैं क्या करूंगी, सबसे पहले V is equals to W by Q लिख लूंगी। अब मैं इसकी, अब इन सब की यूनिट लिख लूंगी। One volt is equals to, work की यूनिट क्या होती है जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में, लिख दिया है वैसे मैंने, आइडिया तो मिल ही गया होगा। जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में जल्दी से मुझे बताओ कि वर्क की यूनिट क्या होती है। जूल।
और चार्ज की क्या होती है? कल बताई थी। चार्ज की भी बता दो जल्दी से कमेंट सेक्शन में, जल्दी करो बच्चे, ऐसे नहीं, जल्दी। आपको इतनी अच्छी क्लास मैं लेकर आई हूँ, इतने अच्छे अच्छे जी आई एफ्स मैं आपके लिए लेके आई हूँ, तो थोड़ा जोश आप भी दिखाओ। How is the जोश? जल्दी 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 कमेंट बॉक्स को भर दो, स्पैम कर दो कमेंट बॉक्स में। क्या है? वन कूलम। तो मैं यहाँ से वन वोल्ट डिफाइन कर सकती हूँ या नहीं कर सकती हूँ मैडम? कर सकती हूँ। That one volt is the voltage difference, one volt is the voltage difference that is applied when one joule of work is done by the battery on a unit charge, unit coulomb charge या फिर, ठीक है, ये डिफाइन हो गया। कुछ बचा है अब इसमें? कुछ बचा है पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में? सिंबल हो गया, यूनिट हो गई, यूनिट की डेफिनेशन हो गई, क्या होता है ये समझ लिया। आगे बढ़े, चलिए। अच्छा जी, आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा रिडल लेके आई हूँ। क्या है ये रिडल? पढ़े। An electric train is going south at 98 miles per hour. The wind is blowing northeast. Which direction is the smoke blowing? एक इलेक्ट्रिक ट्रेन नॉर्थ ईस्ट जा रही है 98 मील्स पर आवर की स्पीड से, और जो हमारी विंड है वो नॉर्थ ईस्ट में ब्लो कर रही है। सॉरी, ट्रेन कहाँ जा रही है? साउथ में जा रही है और विंड हमारी नॉर्थ ईस्ट में ब्लो कर रही है। अब ये रिडल पूछ रही है कि स्मोक कहाँ जाएगा? मुझे कमेंट सेक्शन में इसके रिगार्डिंग सारे आंसर्स चाहिए। कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी से बताना पड़ेगा। और इसको हम कैसा करते हैं, लाइव क्लास में करते हैं इसका डिस्कशन कि इसका आंसर क्या है। चलें, देख लिया, कमेंट बॉक्स भर दिया, लाइव क्लास में करें डिस्कस। ठीक है, कुछ छोड़ देते हैं, वहां भी तो बातें करने के लिए कुछ होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ohm's law क्या है मैडम? ohm's law क्या है? अब बच्चा, मैंने एक सर्किट बनाया, बल्ब लगाया, उसके साथ में एक पोटेंशियल डिफरेंस या बैटरी लगाई और मैंने इसमें बोला करंट फ्लो कर। ठीक है बच्चे, अब मैं ये कह रही हूँ जो ये वोल्टेज है ये मैं जीरो रखती हूँ। अब मैं ये वोल्टेज जीरो रखती हूँ तो करंट क्या होगा? मतलब अगर कोई उसमें पुश ही नहीं कर रहा, उस वायर में कोई इन चार्ज के ऊपर वर्क ही नहीं कर रहा घुमाने के लिए, तो हमारे पास करंट क्या होगा? जीरो होगा। उसी तरीके से अगर मैं वोल्टेज बढ़ा दूं तो करंट भी बढ़ जाएगा, और अगर मैं वोल्टेज घटा दूं तो करंट भी घट जाएगा। इसका मतलब जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ेगी वैसे वैसे करंट बढ़ेगा, और जैसे जैसे करंट बढ़ेगा ओ सॉरी वोल्टेज घटेगी वैसे वैसे करंट भी घटेगा। मैं ये लिख सकती हूँ क्या V is directly proportional to I? क्या ये मैं लिख सकती हूँ, है ना, लिख सकती हूँ ना? तो बेटा देखो जो हमारा ohm's law है यही बताता है जो हमारा करंट है वो पोटेंशियल डिफरेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब करंट को सर्किट में कितना फ्लो करना है वो वोल्टेज डिफरेंस बताएगा। वोल्टेज डिफरेंस ज्यादा वर्क करेगा तो ज्यादा करंट फ्लो होगा, कम वर्क करेगा तो कम कम करंट फ्लो होगा। ठीक है, अब ये प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटाने के लिए कोई कांस्टेंट आएगा, कोई प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आएगा, उससे हमें हमारा ohm's law मिल जाएगा। मैंने देखो V directly proportional to I कर दिया, अब हमारे पास V is equal to I R हमें फॉर्मूला मिल गया। ठीक है बच्चा, जहां हमारा जो I है, जो हमारे पास I R आ गया, ये R हमारा रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस है हमारा। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं। चलो एक एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। अगर हमने V1 की बैटरी लगाई तो I1 current आया, V2 की बैटरी लगाई तो I2 current आया, V3 की बैटरी लगाई तो I3 current आया। मतलब मैंने V1, V2, V3 अलग अलग पोटेंशियल, मतलब मैं बैटरी की वोल्टेज डिफर करती जा रही हूँ, डिफर करती जा रही हूँ, डिफर करती जा रही हूँ। तो आप देखोगे जो हमारा V1, V2, V3 होगा वो एक लीनियर ग्राफ पे लाई करेंगे। ठीक है, V1, V2, V3, ये V1 I1 है, ये V2 I2 है, ये V3 I3 है। मतलब इन दोनों के बीच में लीनियर रिलेशनशिप है जिस जो ओरिजिन पे कट करेगा। ये ग्राफ क्लियर हुआ। ये जो ohm's law है ये सारे डिवाइसेस फॉलो करते हैं। कौन से? सारे ओहमिक डिवाइसेस फॉलो करते हैं। नॉन ओहमिक डिवाइसेस कौन से होते हैं? जो ohm's law नहीं फॉलो करते हैं। ये बात हुई क्लियर, हो गई ये बात क्लियर। आगे बढ़े। अब मैं कह रही हूं कि हमें ये हमारे पास एक सर्किट है, अब मुझे कुछ रेजिस्टेंस भी लगाना पड़ेगा। मान लो मैं इस बॉक्स से दिखा रही हूं, और एक वोल्टेज लगानी पड़ेगी। अब यहां से इस फॉर्मूला से देखो क्या है कि जो V है वो सॉरी जो I है, जो हमारे पास I है वो directly proportional to the V है।
Directly proportional to V है, लेकिन I inversely proportional to one by R, मतलब R है रेजिस्टेंस के वन, रेजिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब अगर मैं वोल्टेज बढ़ाऊंगी तो करंट तो बढ़ेगा, ये बात तो तय है, लेकिन करंट को बढ़ने से पहले रेजिस्टेंस की ओर भी देखना पड़ेगा। पहले मैं क्या कह रही थी कि मैंने वोल्टेज बढ़ाई तो मेरा करंट बढ़ गया, लेकिन अब मैं ये कह रही हूं, अब मुझे, अब इस करंट को फ्लो होने से पहले यहाँ आके इस रेजिस्टेंस को भी देखना पड़ेगा, इसकी वैल्यू आखिर है क्या, उसी के अकॉर्डिंग ये फ्लो करेगा। ठीक है, मतलब करंट वोल्टेज ज्यादा तो करंट ज्यादा, लेकिन अगर रेजिस्टेंस ज्यादा तो करंट कम, अगर रेजिस्टेंस कम तो करंट ज्यादा, लेकिन फिर वोल्टेज को भी ज्यादा होना पड़ेगा। इन दोनों फैक्टर्स को उसको माइंड में रख के चलना होगा। मतलब अगर मैं करंट हूँ, मुझे रोड क्रॉस करनी है, तो मैं मान लो एक ही सड़क है जहां पे गाड़ियां आ भी रही हैं जा भी रही हैं, तो मुझे सड़क क्रॉस करने से पहले जो गाड़ियां आ रही है उनकी तरफ भी देखना होगा, जो जा रही है उनकी तरफ भी देखना होगा, मतलब लेफ्ट से आ रही है राइट से आ रही है। इसी तरीके से करंट को भी रेजिस्टेंस की तरफ भी देखना पड़ेगा और वोल्टेज की तरफ भी देखना पड़ेगा। ठीक है, इसका मतलब, इसका मैं इरेज कर देती हूँ, नहीं तो नीचे वाली चीजें हमें नहीं दिखेंगी। इसका मतलब कि जो है वोल्टेज तो पुश कर रहा है आगे, करंट को बहने में मदद कर रहा है, लेकिन हमारे पास एट द सेम टाइम ये जो हमारी ओम है, ये जो ओम है ये रेजिस्टेंस है, ये हमारे पास लाल वाला रेजिस्टेंस है, ये हमें रोक रहा है, ये करंट को आगे जाने से रोक रहा है। क्या कर रहा है, इसको ऊपर की तरफ पुल कर रहा है कि नहीं तू नहीं जाएगा, और वोल्टेज क्या कर रही है, धक्का दे रही है कि आगे बढ़, आगे बढ़ बेटा, बहुत देर हो गई, जल्दी आगे चल, है ना। ये बात क्लियर है, ये जी I F अच्छे से समझ में आ गई, ठीक है। मतलब जो हमारा रेजिस्टेंस है ये किसी तरीके का करंट के लिए अपोजिशन है। अपोजिशन का क्या मतलब है, किसी तरीके की रुकावट है, रुकावट में खेद है, है ना। मतलब कि जो वोल्टेज है ये तो पुश कर रहा है इलेक्ट्रॉन को, आगे जा बेटा आगे जा, लेकिन रेजिस्टेंस जो ये मेरा हाथ है ये रोक रहा है कि तू नहीं जाएगा, तू नहीं जाएगा। करंट को आगे बढ़ने से पहले दोनों को देखना होगा कि तू क्या है या तू क्या है। ये चीज आ गई समझ में। ohm's law की डेफिनेशन भी आ गई जी। ohm's law क्या है, V is equals to I R, या फिर V upon R is equals to I।
या फिर तीसरी क्या चीज, तीसरा क्या बन सकता है, या फिर R is equals to V upon I. एक दो तीन, बात क्लियर है या नहीं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताया जाए। आगे बढ़े, क्या है अब ये रेजिस्टेंस क्या है? मान लो एक बहुत तुम बाजार में जा रहे हो, बहुत भीड़ वाला इलाका है, मतलब लोग एक दूसरे के ऊपर पड़ रहे हैं। सरोजनी नगर, लाजपत नगर जाते हो, आजकल तो बहुत एक, एक वीडियो भी बहुत वायरल हो रही है कि सरोजनी नगर में सब एक दूसरे के ऊपर बस धक्के दे दे के चल रहे हैं, बस धक्के दे दे के चल रहे हैं, बस हाँ भाई चलो चलो। तो उसी तरीके से, लेकिन अगर आपको एक खाली सड़क मिलेगी तो आप सीधे चले जाओगे। उसी जगह अगर आपको ऐसी मार्केट मिल गई तो इधर टकरा के, इधर टकरा के, इधर टकरा के, ऐसे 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 चलोगे। सेम टाइम अगर कोई रेजिस्टेंस ना हुआ वायर में तो इलेक्ट्रॉन तो सीधा निकल जाएगा जी। अगर ऐसे ही रेजिस्टेंस हुआ तो इलेक्ट्रॉन कैसे जाएगा? जिगजैग जिगजैग, कभी इससे टकराया, कभी उससे टकराया, कभी इससे टकराया, इससे टकराया, इससे टकराया। ठीक है बच्चों, बात आई समझ में? When there is too much crowd on a road, it is difficult for us to walk, walk fast. चल सकेंगे लेकिन तेज चलने में परेशानी होगी। उसी तरीके से जो हमारा ohm's law है ये भी यही कहता है कि हमारा ohm's law क्या कहता है कि जो रेजिस्टेंस है जितना ज्यादा होगा करंट को आगे बढ़ने में उतनी ही दिक्कत होगी, लेकिन वोल्टेज उसे पुश करेगा और रेजिस्टेंस उसे रोकेगा। ठीक है, आगे बढ़े। और यही कह रहा है ना, similarly if the resistance is high in the conductor the flow of current decreases. मतलब रोकने वाली चीज अगर ज्यादा होगी तो करंट कम हो जाएगा। देख रहे हो ना, अगर ये इसको वोल्टेज को पुश करनी होती तो ये ऐसे ही निकल जाता, लेकिन ऊपर से रेजिस्टेंस जितना जोर लगाएगा उतनी मुश्किल से ये आगे जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से हमारे कंडक्टर में ये आयन है और ये हमारे स्काई ब्लू कलर के इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये सीधे चले जाते अगर कुछ भी ना होता, लेकिन अब क्या है इसके पास, अब इसके पास बहुत सारी रुकावटें हैं और रुकावट की पहली चीज क्या है, ये आयंस, आयंस है जिनसे वो टकरा टकरा के जा रहे हैं। एक तो मैम ये आयंस हैं और वो अपने बाकी इलेक्ट्रॉन साथियों से भी टकराते हैं। ये जो है ये किसी भी कंडक्टर में हमें रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। आई बात में समझ या नहीं? ठीक है, ये हमारे निकल जाते सीधे, अभी प्रोवाइड कर रहे हैं। When the electron flows through a conductor, they collide with the ion present in it and they suppose their flow. Right? कि अगर कोई और ना होता वायर में तो वो सीधे निकल जाते, लेकिन अब जबकि आयंस और, और इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं तो इलेक्ट्रॉन टकरा टकरा के टकरा टकरा के ऐसे बाहर निकलेगा। ठीक है, चलिए, this tendency of a substance, this tendency of a substance to oppose the flow of electric current through it is called electric resistance. ठीक है, इसी को इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस बोलते हैं। ये हमारी डेफिनेशन हो गई। क्या है definition? The tendency of a substance to oppose the flow of electric current, की हमारे electric current को बहने से रोकने के लिए जो सब्सटेंस की टेंडेंसी होती है उसी को हम इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस कहते हैं। और अच्छे से देख लें इसकी डेफिनेशन। इसको resistance, it is the property of a conductor to resist the flow of charge. Resist the flow of charge या फिर to oppose the flow of charge, flow of charge को रोकने की टेंडेंसी को ही हम इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस कहते हैं। क्लियर हो गई। इसका सिंबल बेटा ये है, जैसे रोड पर चल रहे हो एक ब्रेकर आ जाता है ना, किस लिए होता है? आपकी स्पीड कम करने के लिए। ऐसे हमने सर्किट में इसे ढेर सारे ब्रेकर्स से दिखा दिया कि ये हमारे करंट के लिए ब्रेकर्स है, रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसकी यूनिट क्या है बेटा? इसको बोलते हैं ओम। ये है ग्रीक ग्रीक लेटर ओमेगा, इस तरीके से इसे बनाते हैं और इसे बोलते हैं ohm. Clear? Symbol clear, unit clear, circuit symbol भी क्लियर है। आगे बढ़े। अब बच्चे जो ये रेजिस्टेंस होते हैं ये टू टाइप के होते हैं, या तो ये वेरिएबल होंगे, या तो ये वेरिएबल होंगे या ये फिक्स होंगे। मतलब वेरिएबल, अरे बच्चे क्या हो रहा है इस बोर्ड को, हाँ जी, या तो ये वेरिएबल होंगे या ये फिक्स होंगे। ये हमारे पास जो लेफ्ट में जो पिक्चर है ये हमें दिखा रही है वेरिएबल रेजिस्टेंस। ये क्या है, जो ये स्लाइडर आपको दिख रहा है, अगर इसको जो इसकी दो एंड है यहाँ से हम वायर कनेक्ट करते हैं और अगर हम इसको लेफ्ट करेंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, राइट करेंगे तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा। ठीक है, इसको वेरिएबल रेजिस्टेंस बोलते हैं कि अगर हमने इसे कोई सर्किट में लगा दिया तो हम उस सर्किट का रेजिस्टेंस चेंज कर सकते हैं इसे स्लाइड करके इधर उधर। ठीक है, और इसका सिंबल क्या होता है, जो हमने वो खड्डे बनाए थे बस उसमें एक तीर लगा दो, ये होता है वेरिएबल रेजिस्टेंस का। ऑन द अदर हैंड ये हमारा फिक्स रेजिस्टेंस होता है। ये जो कलर कोडिंग वायर है, ये जो कलर कोडिंग वायर है, ये किसी भी फिक्स रेजिस्टेंस की वैल्यू बनाती है, बताती है। इन्हें क्या बोलते हैं, कलर कोडिंग बोलते हैं। इनसे हमारे रेजिस्टेंस की वैल्यू पता चलती है। ठीक है बच्चा, ये जो डिवाइस है इसको हम रियोस्टेट भी बोलते हैं। रियोस्टेट क्या है, एक वेरिएबल रेजिस्टेंस है। ये बात हुई क्लियर।
आगे बढ़े, समझ आ रहा है, मजा आ रहा है तो कमेंट बॉक्स भरते रहिए, कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स भरते रहिए। ठीक है बच्चा, आगे बढ़े, आगे बढ़े बच्चे पार्टी। अब ये देखना है कि वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जिसपे हमारा रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। हमारा अब रेजिस्टेंस, एक हमने एक ये वायर ली है जिसकी लेंथ एल है, area of cross section A है, ये हमारे पास कोई भी कंडक्टिंग वायर है, उसका रेजिस्टेंस आर है। तो बच्चे हमारा जो रेजिस्टेंस है, हमारा जो रेजिस्टेंस है वो हमारा सिर्फ मटेरियल पे डिपेंड नहीं करता कि किस मटेरियल से बना है, यानी कि कंडक्टर, इंसुलेटर है, क्या है, ये है, वो है, सिर्फ इस पे डिपेंड नहीं करता। किस पे, किसकी डायमेंशन क्या है, डायमेंशन मतलब लेंथ क्या है, ब्रेड्थ क्या है, एरिया क्या है, इस पे भी डिपेंड करता है। ठीक है, कैसे करता है बच्चे, मैं इसके लिए आपको एक और एनोलॉजी बताने वाली हूँ आज, which is traffic analogy. Traffic analogy क्या है कि मैंने एक वायर ली इतनी लंबी, एक वायर ली इतनी छोटी, मैंने सेम एरिया बनाया है, ये जो गोले का एरिया है ये दोनों का सेम है, लेकिन ये एल वन है, ये एल टू है। अब मैं कह रही हूँ ये दो जो मैंने वायर बनाई है इनको थोड़ी देर के लिए सड़क मान लो, ये तो लंबी सड़क है, ये एक छोटी सड़क है। अब ट्रैफिक का ये रूल है, आपको एक तो पाँच किलोमीटर जाना है और एक दस किलोमीटर जाना है। चलो ऊपर वाला दस किलोमीटर मानते हैं, नीचे वाला पाँच किलोमीटर मानते हैं। अब मुझे ये बताओ दस किलोमीटर का रास्ता, मतलब जितना बड़ा रास्ता आपको पता है ना उतना ज्यादा ट्रैफिक। मान लो आपको दिल्ली में कहीं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जाना है, उत्तम नगर से शाहदरा जाना है आपने, तो बच्चे ज्यादा डिस्टेंस लगेगा। वहीं उत्तम नगर से पास ही में कहीं तिलक नगर वगैरह जाना है तो आपको कम कम ट्रैफिक मिलेगा। और मैं ट्रैफिक की जगह अगर मैं वो लगा दूं, ट्रैफिक लाइट जो होती हैं वो लगा दूं, अगर रेड लाइट, कितनी रेड लाइट्स मिलेंगी टेन किलोमीटर के एरिया में और कितनी मिलेगी फाइव किलोमीटर में? ऑब्वियसली बच्चे टेन में ज्यादा मिलेंगी। मतलब जितना बड़ा रास्ता उतनी बड़ी रेजिस्टेंस, और जितना छोटा रास्ता उतना कम रेजिस्टेंस। छोटा रास्ता कम रेजिस्टेंस, लंबा रास्ता ज्यादा रेजिस्टेंस। मतलब लेंथ बढ़ेगी तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा। ये लिख दो फिर, R is directly proportional to L। मतलब जितनी भी लेंथ होगी कंडक्टर की उसमें उतने ज्यादा आयंस होंगे, उतने ज्यादा कोलिजन्स होंगे, उतना ही इलेक्ट्रॉन मुश्किल से जा पाएगा। वहीं अगर छोटी लेंथ होगी वायर की उतनी ही जल्दी इलेक्ट्रॉन फटाफट फटाफट भाग जाएंगे और कम कोलाइड करेंगे और कम टाइम लगाएंगे। ठीक है, मतलब कम रेजिस्टेंस मिलेगा उन्हें। ये दो बातें क्लियर है। अब एट द सेम टाइम ये केस वन हो गया, मैं केस टू में क्या ले रही हूँ, एक मैं सड़क ले रही हूँ जिसमें वन लेन सड़क है और एक सड़क ले रही हूँ, दोनों की हमें लेंथ बराबर रखनी है, तभी आपको मैं समझा पाऊंगी, है ना। हाँ जी, तो एक मैं सड़क ले रही हूँ, ये फोर लेन सड़क है बच्चे, मतलब ये जो इसका एरिया है और ये इसका एरिया है, ये दोनों बहुत अलग है। मतलब जो सेकंड नीचे वाला केस है उसमें एरिया ज्यादा है, ऊपर वाले केस में एरिया कम है। इसका मतलब बच्चे अगर वन लेन की सड़क होगी तो ज्यादा ट्रैफिक मिलेगा, यहीं अगर मैं इस सड़क को चौड़ा करके फोर लेन सड़क बना देती हूँ तो आपको कम ट्रैफिक मिलेगा। ये बात क्लियर है? मतलब क्या है कि मुझे ट्रैफिक कम करने के लिए अपनी वायर चौड़ी करनी पड़ेगी या सड़क चौड़ी करनी पड़ेगी। उसी तरीके से अगर मैं वायर चौड़ी कर दूं तो जो हमारे इलेक्ट्रॉन है वो इजीली निकल जाएंगे, उन्हें कम ट्रैफिक मिलेगा। मतलब कि जितना ज्यादा एरिया उतना कम रेजिस्टेंस, एरिया बढ़ने के साथ साथ रेजिस्टेंस घटेगा। इनवर्सली प्रोपोर्शनल लगा दूं। अब हमें ये फॉर्मूला मिल गया R is equal to rho L by A। ये रो क्या है मैम? ये रो है बेटा रेजिस्टिविटी। ये भी रेजिस्टिविटी भी अपोजिशन है, हमारा अपोजिशन है। और इसकी यूनिट क्या है? ओम मीटर। ओम मीटर इसकी यूनिट है। ये भी एक तरीके का अपोजिशन है हमारी वायर में। मैम जब रेजिस्टेंस भी अपोजिशन है, रेजिस्टेंस भी अपोज कर रहा है और हमारा रेजिस्टिविटी भी अपोज कर रही है, तो मैम डिफरेंस क्या है इन दोनों चीजों में? डिफरेंस देख ले बच्चे, जो हमारी रेजिस्टिविटी होती है ना बच्चे, वो किसी भी मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। कोई भी रेजिस्टिविटी हमारी किसी की लेंथ या एरिया पे डिपेंड नहीं करती। मतलब जो रेजिस्टेंस है वो कंडक्टर की प्रॉपर्टी होती है या एबिलिटी होती है टू अपोज द करंट, कि ये कंडक्टर कितना अपोज कर सकता है इस करंट को, वो रेजिस्टिविटी बताएगी। एट द सेम हैंड जो ये रेजिस्टिविटी होती है, this is the ability of a material. मतलब किस मटेरियल का बना है, कॉपर का बना है, स्टील का बना है या किसी भी मटेरियल का बना है, वो ये बताएगा। लेकिन जो हमारे पास ये रेजिस्टेंस है ये कंडक्टर बताएगा। मतलब कंडक्टर क्या है कि वो रेजिस्टिव की मटेरियल तो बताएगा ही बताएगा, उसके साथ साथ लेंथ और एरिया भी रिस्पॉन्सिबल होगा रेजिस्टेंस बताने में, है ना। मतलब it depends on the length and the area of cross section, लेकिन हमारी रेजिस्टिविटी है it does not depend on the length and the area of the cross section. ये हमारा डिफरेंस हो गया। Resistivity is the property of a material whether and while जो रेजिस्टेंस है हमारे पास, it is the ability of a conductor to oppose the current, और वो मटेरियल की प्रॉपर्टी है। मटेरियल मतलब कि आयरन की है, कॉपर की है, स्टील की है या फिर हमारे पास कोई और मटेरियल की है। जबकि रेजिस्टेंस क्या होगा हमारा, लेंथ, एरिया और मटेरियल तीनों पे डिपेंड करेगा। क्लियर?
अब बच्चे ये देखो, मतलब क्या है इसका, thinner the wire longer the wire worse the conductor. बच्चे अच्छा कंडक्टर बनाने के लिए हमें क्या जरूरत है कि वो हमारे पास ज्यादा से ज्यादा करंट पास करे, क्योंकि हमें ज्यादा से ज्यादा करंट पास कराना है, कोई रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए, कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए हमारे काम में, मतलब रुकावट चाहिए ही नहीं हमें, बस चाहिए कॉन्टिन्यूस चलती रहे हमारी चीज, ठीक है। सॉरी, हाँ, तो बच्चे हमारी इसमें कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। तो अच्छा कंडक्टर बनाने के लिए हमें करंट ज्यादा चाहिए होगा, यानी कि हमें रेजिस्टेंस कम चाहिए होगा। ये कह रहा है thinner wire longer wire worse the conductor. Thinner का मतलब है एरिया कम, लॉन्गर का मतलब है लेंथ ज्यादा, तो रेजिस्टेंस के फॉर्मूले से रो एल बाई ए से एरिया डबल बढ़ रेजिस्टेंस डबल बढ़ जाएगा। इसका मतलब रेजिस्टेंस ज्यादा बढ़ गया तो करंट कम हो गया, तो कंडक्टर खराब है जी, बिल्कुल खराब है कंडक्टर, ठीक है। ऑन द सेम हैंड ये जो thicker the wire shorter the wire better the conductor. Thicker the wire मतलब एरिया बढ़ गया, शॉर्टर द वायर मतलब लेंथ कम हो गई, बेटर कंडक्टर मतलब कि रेजिस्टेंस बहुत कम हो गया। मतलब कैसे रेजिस्टेंस बहुत कम हो गया, जब रो एल बाई ए में हमने आर इज इक्वल टू ये दोनों चीजें पुट करी, एरिया बढ़ रहा है, लेंथ घट रही है, तो ओवरऑल रेजिस्टेंस हमारा बढ़ गया, घट गया, मतलब हमारा करंट बहुत ज्यादा बढ़ गया, इसीलिए बहुत अच्छा कंडक्टर है, ठीक है। ये लेस करंट प्रोवाइड करेगा, ये मोर करंट प्रोवाइड करेगा, ठीक है। क्लियर है ये चीज सबको क्लियर है अच्छे से? आई होप आपको अच्छे से ये चीज भी समझ में आ गई है कि thicker the wire, shorter the wire, better the conductor. On the same hand अगर वायर थिनर है, लॉन्गर है, तो कंडक्टर थोड़ा खराब है क्योंकि उसमें करंट कम बह रहा है। राइट में जो हमारे पास ये है इसमें करंट कम बह रहा है, जबकि जो ये है हमारे पास इसमें करंट बहुत ज्यादा आ रहा है क्योंकि थिक है, ठीक है बच्चे पार्टी। अब ये देखो, ये हमारे पास कुछ मटेरियल की रेजिस्टिविटी है जो आपकी एनसीईआरटी के बुक में भी दी हुई है। इसमें जो हमारे कंडक्टर्स हैं इनकी रेजिस्टिविटी तो टेन माइनस एट है, मतलब कि ये अच्छे से करंट पास करेंगे। एंड द सेम हैंड जो एलॉयज हैं उसके बाद जो इंसुलेटर है उनकी उनसे ज्यादा है तो वो ज्यादा करंट नहीं पास कर सकते, इसका मतलब they are not good for electricity या फ्लो ऑफ चार्ज के लिए अच्छे नहीं है। ये देखो सिल्वर की 1.60 इंटू टेन माइनस एट है, तो मतलब ये सबसे बेस्ट कंडक्टर है। उसके बाद कॉपर, एल्यूमिनियम, टंगस्टन, निकल ये सब आते हैं, ठीक है बच्चे। ये याद करने की जरूरत नहीं, ये बस आपकी नॉलेज के लिए दिया गया है। एक क्वेश्चन कर लें अब। क्वेश्चन क्या है, एक copper wire is of length 2 metre, area of cross section 1.7 into ten minus six metre square और रेजिस्टेंस 2 इंटू टेन माइनस टू। अब इसका हमें रेजिस्टिविटी बतानी है, इजी है, निकाल लोगे, निकाल लोगे। कमेंट सेक्शन में मेरे को आंसर करके बताना इसका आंसर क्या है, ठीक है। थोड़ा टाइम दो आपको ये अटेम्प्ट करने के लिए, चलिए 20 सेकेंड्स।
चलिए जल्दी जल्दी मुझे कमेंट सेक्शन में अपना आंसर बताइए। जल्दी मुझे कमेंट सेक्शन में ए आंसर है, बी आंसर है, सी आंसर है या डी आंसर है। तो बच्चे इसके आंसर निकालने के लिए हमने अभी फॉर्मूला पढ़ा R is equal to rho L by A. तो इधर से रो मैं बता सकती हूँ कितना होगा, आर ए बाई एल। मुझे आर दिया है two into ten power minus two, A दिया है it is one point seven into ten to the power minus six और लेंथ दी है टू। इससे मैं आंसर निकाल सकती हूँ। कितना आया मेरा answer, one point seven into ten raise to power minus eight. तो आंसर क्या हुआ, ए। सही है बच्चों, मजा आया आज की क्लास में, मजा आया क्या आप लोगों को? आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आप लोगों को समझ आया या नहीं। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में नई नए टॉपिक्स के साथ और नई चैप्टर्स के साथ। मजेदार तरीके से हमें इस टर्म टू को फोड़ना है। Thank you so much for watching.